नमस्कार, मैं सुमंत। अभी कुछ दिनों पहले उड़ीसा के बालासोर ज़िले में एक ट्रेन एक्सीडेंट हुआ था। उसमें करीब करीब 300 लोगों की जानें चली गई थी। तब क्वेश्चन उठा कि जो ट्रेन एक्सीडेंट हैं हमारे यहाँ, उसके कारण क्या-क्या हैं, क्या दिक्कतें हैं टेक्नोलॉजिकल, क्या दिक्कत है हमारे ह्यूमन रिसोर्स में, उन सबको डिस्कस करेंगे। क्या-क्या मेजर्स लिए गए हैं इन एक्सीडेंट को रोकने के लिए और क्या मेजर और लेने की ज़रूरत है, ठीक है ना, इन सबको हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। हमें ये टॉपिक पढ़ना क्यों है, सबसे पहले ये देख लेते हैं। जी एस थ्री में इंफ्रास्ट्रक्चर नाम का टॉपिक है, वहाँ पर आपको रेलवे के बारे में पढ़ना है। तो जी एस थ्री इंफ्रा में रेलवे के बारे में पढ़ना है, इसके एक्सीडेंट के बारे में पढ़ना है। इसके साथ साथ जी एस थ्री में ही डिजास्टर मैनेजमेंट का टॉपिक है। इस एक्सीडेंट को हम लोग एक आपदा की तरह भी ले सकते हैं, मैन मेड डिजास्टर, ठीक है। तो Prelims में क्या काम आएगा? Prelims में राष्ट्रीय रेल संरक्षा कोष, कोष, इंटरलॉकिंग सिस्टम क्या होता है, कवच क्या होता है, यूएसएफडी क्या होता है, इन सब पर सिंपल क्वेश्चन UPSC पूछ सकता है। इसके बाद UPSC Mains में सवाल आ सकता है रेलवे की सेफ्टी के बारे में, क्या-क्या चैलेंजेस हैं सेफ्टी पे, क्या-क्या मेजर्स लिए गए हैं और क्या मेजर्स लिए जाने बाकी हैं और क्या मेजर हम लोग ले सकते हैं, ठीक है ना। तो चलो एकदम शुरू से शुरू करते हैं कि क्या-क्या मेन रीज़न होता है रेलवे एक्सीडेंट के पीछे जनरली हमारे देश में, ठीक है ना, कौन-कौन से रीज़न ज़्यादा प्रोमिनेंट हैं। सबसे पहला है इंफ्रास्ट्रक्चर डिफेक्ट। भारत एक कैपिटल स्कार्स कंट्री है, इसी कारण से कैपिटल की कमी हमको अलग-अलग सेक्टर में देखने को मिलती है, चाहे वो रेलवे है, एयरपोर्ट है, दूसरे सेक्टर्स हैं। इसी कारण से रेलवे ट्रैक के मेंटेनेंस के लिए, ब्रिजेस के मेंटेनेंस के लिए, रोलिंग स्टॉक को रिप्लेस करने के लिए उतना फंड नहीं रहता। चूँकि फंड नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर डिफेक्ट को टाइमली क्लियर नहीं किया जाता, ठीक है ना, तो जो एक्सीडेंट के चांसेस हैं वो बढ़ जाते हैं। रेलवे लगातार एक्सपैंड हो रहा है, हमारा ध्यान ज़्यादातर एक्सपेंशन की तरफ, नए-नए ट्रेनों को इंट्रोड्यूस करने की तरफ है। सेफ्टी पे कभी-कभार फोकस कम हो जाता है, जिस कारण से ज़्यादा समस्या होती है। Lack of fund, corruption, inefficiency, ये मेन रीज़न है। हमारे यहाँ कई सारे ऐसे रूट भी हैं जो हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी या फिर उससे ऊपर कैपेसिटी पे चल रहे हैं। अब सोचो किसी रूट पे चार ट्रेनें चल सकती है, वहाँ पर हम छः ट्रेनें चलाएंगे तो वहाँ पर कंजेशन होता है, ओवरलोडिंग होती है और एक्सीडेंट होने के चांस काफ़ी बढ़ जाते हैं।
दूसरा कारण है ह्यूमन एरर। जो रेलवे एम्प्लॉय हैं उनको काफ़ी ज़्यादा वर्कलोड रहता है, जो टाइम लिमिट है उससे ज़्यादा उनको काम करना पड़ता है, तो इससे फटीग होती है, थकान होती है। थकान होती है तो कभी-कभार सिग्नल नहीं देख पाते, जो सेफ्टी रूल्स का कंप्लायंस है उसमें कुछ भूल हो जाती है, निगलिजेंस हो जाता है। कई बार करप्शन के केसेस होते हैं जहां पर जो पैसा सेफ्टी के लिए, मेंटेनेंस के लिए यूज़ होना था, उस पैसे को साइफन ऑफ कर दिया जाता है, पैसे खा लिए जाते हैं, तो फिर सेफ्टी कॉम्प्रोमाइज़ होती है इससे। चूँकि सेफ्टी कॉम्प्रोमाइज़ हुई, समस्या क्या होती है कि सिग्नलिंग ठीक से नहीं हो पाती, कभी-कभी मिसकम्युनिकेशन हो जाता है, ओवर स्पीडिंग हो जाती है ट्रेन की। क्लियर है? रेलवे स्टाफ को कभी-कभी एडिक्वेट ट्रेनिंग नहीं मिली रहती, कम्युनिकेशन स्किल का गैप होता है, ये उनके परफॉर्मेंस को, उनके कोऑर्डिनेशन को इम्पैक्ट करता है। पहला क्या था? इंफ्रास्ट्रक्चर में डिफेक्ट। दूसरा क्या है? ह्यूमन एरर। तीसरा है सिग्नलिंग फेलियर। जब सिग्नल फेल होता है टेक्निकल ग्लिच के कारण, पावर आउटेज के कारण या फिर इंसानी भूल के कारण, तो हो सकता है कि ट्रेन दूसरी पटरी पर चली जाए, गलत पटरी पर चली जाए, या फिर दूसरे ट्रेन से किसी खड़ी हुई वस्तु से टकरा जाए, या फिर स्टेशन को पार कर जाए, जहां पर उसको रुकना था वहां पर वो ना रुके। जैसे कि उड़ीसा का जो ये जो ट्रेन एक्सीडेंट था, वहां पर क्या हुआ था कि इलेक्ट्रॉनिक इंटरलॉकिंग में जो बदलाव किए गए थे वो ड्राइवर को कम्युनिकेट नहीं किया गया था, तो इस कारण से आगे जाकर के एक्सीडेंट हुए। चौथा है अनमैन्ड लेवल क्रॉसिंग। ये वो रेलवे क्रॉसिंग होती है जहां पर फाटक जो होता है ना, फाटक नहीं रहता, जहां पर कोई देखने वाला नहीं रहता। 2018-19 में जो अनमैन्ड लेवल क्रॉसिंग थे वो 16% ट्रेन एक्सीडेंट के लिए जिम्मेदार थे। सरकार ने किया क्या है, सरकार ने कोशिश करी है कि जो भी अनमैन्ड लेवल क्रॉसिंग है उसको एलिमिनेट कर दिया जाए, मगर फिलहाल ये काम केवल ब्रॉड गेज रूट पर ही हुआ है। कई सारे रूट अभी भी वैसे ही हैं जहां पर अनमैन्ड लेवल क्रॉसिंग बाकी हैं, ये रिस्क, ये एक्सीडेंट को ला सकते हैं, तो इनको भी एलिमिनेट करने की ज़रूरत है। अब आती है बात कि क्या-क्या मेजर लिए गए हैं इन एक्सीडेंट को रिड्यूस करने के लिए। तो देखो, जहां पर समस्याएं होती हैं वहां पर समाधान भी करना होता है। जैसे कि अगर डिफेक्ट है इंफ्रास्ट्रक्चर में तो हम लोग सॉल्यूशन भी यहाँ देंगे, अगर डिफेक्ट है ह्यूमन एरर में तो हम लोग सॉल्यूशन भी यहाँ पर देंगे, सिग्नलिंग को इम्प्रूव करेंगे, अनमैन्ड लेवल क्रॉसिंग को हटाएंगे।
ठीक है, तो अगर सवाल आता है UPSC Mains में इस तरह से कि discuss the reason behind railway accident, what measures would you suggest to eliminate, uh, to mitigate these accidents, तो पहले आपने जो रीज़न है वो लिख दिया, उसके बाद इन रीज़न को उल्टा कर दीजिए, दूसरे वर्ड्स में ध्यान से कुछ, अ, स्पेसिफिक टर्म्स जो नई नई टेक्नोलॉजीज़ हैं उसको यूज़ करके, मतलब उनको लिख करके पॉइंट बना करके लिख सकते हैं आंसर। फॉर एग्जाम्पल, राष्ट्रीय रेल संरक्षा कोष बनाया गया था। इस कोष में एक लाख करोड़ रहेंगे जो पाँच सालों के लिए यूज़ किए जाएंगे। ये जो कोष है, ये जो फंड है, इसका यूज़ किया जाएगा ट्रैक को रिन्यू करने के लिए, सिग्नलिंग प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करने के लिए, ब्रिज रिहेबिलिटेशन के लिए। अगला स्टेप लिया गया टेक्नोलॉजी के फील्ड में। कोचेज, वैगन का जो डिज़ाइन है, फीचर है, इसको इम्प्रूव किया गया, अपग्रेड किया गया। मॉडिफाइड सेंटर बफर कपलर को इंट्रोड्यूस किया गया है। Bogie mounted air brake system को भी इंट्रोड्यूस किया गया है। सस्पेंशन डिज़ाइन को इम्प्रूव किया गया। यहाँ तक कि ट्रेन का कोलिजन रोकने के लिए कवच सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया गया है, जो जीपीएस को यूज करके दो ट्रेनों को कोलाइड होने से बचाता है। ठीक है, कोच में automatic fire and smoke detect करने के लिए सिस्टम लगाया गया है, ताकि अगर कोई कंप्लेन ना भी करे तब भी चीज़ें पकड़ में आ जाए और तुरंत जो सोल्यूशन है वो वहाँ पर पहुँचाया जाए, आग को रोका जा सके। जो नए एलएचबी डिजाइंड कोचेज हैं ये इंट्रोड्यूस किए गए हैं। होता क्या है कि आपने देखा कि जब ट्रेन का एक्सीडेंट होता है ना, तो जो बोगी होती है वो एक दूसरे पे चढ़ जाती है, ठीक है ना। इस केस में थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट था क्योंकि नई बोगियां थी, मगर अधिकांश केस में देखा जाता है कि बोगी पे चढ़ जाती है, इससे जान माल की ज़्यादा हानि होती है। तो जो एंटी क्लाइंबिंग फीचर वाले जो बोगियां हैं वो इंट्रोड्यूस की गई हैं, जो जर्मन टेक्नोलॉजी पर बेस्ड हैं। इनमें वैसे मटेरियल को यूज़ किया जाता है जो ज़्यादा जलते नहीं हैं। इन बोगियों का जो स्पीड पोटेंशियल है वो ज़्यादा है, मतलब कि इन बोगियों को आप ज़्यादा स्पीड पे ले जा सकते हैं, इनका सर्विस लाइफ भी ज़्यादा होता है, लॉन्गर होता है। फिर GPS based fog pass device को इंट्रोड्यूस किया गया। इससे जो लोको पायलट हैं, रेलवे के जो ड्राइवर हैं, उनको फॉग कंडीशन में ट्रेन चलाने में आसानी होती है। ये एक हैंड हेल्ड डिवाइस होता है जिसको हाथ में ही रखते हैं। इससे जब आप किसी इंपॉर्टेंट लैंडमार्क से गुजरते हैं, चाहे वो सिग्नल हो, लेवल क्रॉसिंग हो, तो ये एक लाउड बजर के ज़रिए लोको पायलट को अलर्ट करता है। एग्जैक्ट डिस्टेंस भी बताता है कि आपके यहाँ से कितना दूर पर सिग्नल है, ठीक है ना। इससे ड्राइवर को ऑपरेशन में काफ़ी आसानी होती है।
इसके बाद मॉडर्न ट्रैक स्ट्रक्चर को इंट्रोड्यूस किया गया। जो नए ट्रैक हैं, नए ब्रिजेस हैं, वो ज़्यादा स्ट्रॉन्गर हैं, ज़्यादा ड्यूरेबल हैं। फॉर एग्जाम्पल, अभी आप देखते हैं कि जो रेल पटरी होती है ना, जो रेलवे लाइन होता है, इसके ऐसे पटरी लगी होती है, है ना, कंक्रीट की। अब क्या किया जा रहा है, प्री स्ट्रेस्ड कंक्रीट स्लीपर, इसको हम लोग स्लीपर कहते हैं, इन स्लीपर का यूज़ किया जा रहा है, जिनका टेंसाइल स्ट्रेंथ, जो हमारे रेल्स हैं ना, इनका टेंसाइल स्ट्रेंथ काफ़ी हाई है अब, ठीक है। फैन शेप्ड लेआउट का जो स्लीपर्स है वो भी इंट्रोड्यूस किए जा रहे हैं। इससे ट्रेन एक्सीडेंट काफ़ी कम होंगे और पहले के मुकाबले जो एक्सीडेंट हैं उनकी संख्या में धीरे धीरे कमी देखी भी गई है। जैसे जैसे चीज़ें और रोल आउट किया जाएगा, एक्सीडेंट में और कमी आती जाएगी। दूसरा है अल्ट्रासोनिक फ्लॉ डिटेक्शन। यहाँ पर जो फॉल्टी रेल्स हैं, वैसी पटरियाँ जिसमें क्रैक है, उन सबको पकड़ा जाएगा। अगर वो फॉल्टी पाए जाते हैं तो उनको रिमूव किया जाएगा। इस सिस्टम में जो हाई फ्रिक्वेंसी साउंड वेव हैं उनको यूज़ किया जाता है फॉल्टी रेल को पकड़ने के लिए, उनको उनको इंस्पेक्ट करने के लिए। ट्रैक मेंटेनेंस को ऑटोमेट करने की कोशिश करी जा रही है ताकि जो ह्यूमन एरर है उसको एलिमिनेट किया जा सके। ट्रैक टैम्पिंग मशीन इन इनको इंट्रोड्यूस किया जा रहा है, इनको यूज़ किया जा रहा है। Blast regulating machine, dynamic track stabilizers, ठीक है ना, ताकि जो पटरियों की टेम्परिंग करी जाती है, उन उनमें कभी कभी क्रैक आ जाते हैं, उनको पकड़ा जा सके इसके ज़रिए। चूँकि चीज़ें ऑटोमेट रहेंगी, एक रेगुलर इंटरवल पर होता रहेगा, तो तो जो चांस है एक्सीडेंट का, जो जो चांस है मेंटेनेंस छूट जाने का, वो कम हो जाएगा, वो एलिमिनेट हो जाएगा। इंटरलॉकिंग सिस्टम, जो सिग्नलिंग है वो वो एक सेंट्रल पॉइंट से करने की कोशिश करी जा रही है, जहां पर इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को यूज़ करके जो सिग्नल है वो भेजे जाते हैं। इससे जो मैनुअल ऑपरेशन है पॉइंट का, सिग्नल का, वो ख़त्म हो जाएगा। इससे इससे जो ह्यूमन एरर है, ह्यूमन फेलियर है, इसका चांस काफ़ी कम हो जाएगा, करीब करीब ख़त्म ही हो जाएगा और एक्सीडेंट कम होंगे। तो ये मेजर अभी तक लिए गए हैं, मगर कई सारा काम अभी बाकी है, कई सारे काम अभी भी नहीं हुए हैं। फॉर एग्जाम्पल, जो अनमैन्ड लेवल क्रॉसिंग है वो पूरी तरह से नहीं हटे। आपको मैंने बताया ना अभी कि ब्रॉड गेज जो सिस्टम है वहाँ से तो हटा दिया गया है, मगर कई सारे जगह और भी हैं जहाँ पर हटाना बाकी है। तो किया क्या जाना चाहिए? पहले तो ये जो लेवल क्रॉसिंग है इसको एलिमिनेट करो, ओवर ब्रिज बनाइए, अंडर ब्रिज बनाइए, ताकि जो इंसान है पटरी से होकर पास ना करे, उसके ऊपर से चाहे नीचे से होकर चले जाए, पटरी से पास ना करे।
सबसे पहला इशू क्या था? सबसे पहला इशू था इंफ्रास्ट्रक्चर डिफेक्ट। उसको सॉल्व करने के लिए आपको फंड की ज़रूरत पड़ेगी। So railway need more fund allocation. ये फंड कहाँ से आएगा? ये फंड या तो बजट से आ जाए या तो रेलवे खुद कमाए। रेलवे खुद कैसे कमाएगा? अपने ऑपरेशन से, अपने ऑपरेशन से। देखो, रेलवे का दो काम है। पहला है पैसेंजर, पहला क्या है? पैसेंजर। दूसरा है माल ढुलाई, दूसरा है माल ढुलाई, फ्राइट। हमारे यहाँ क्रॉस सब्सिडाइजेशन होता है। ये क्या है? क्रॉस सब्सिडाइजेशन। इसका मतलब ये है कि पैसेंजर का जो किराया है ये कम करके फ्राइट का किराया बढ़ाया जाता है, ठीक है, ताकि हमारे जो पैसेंजर हैं उनको टिकट सस्ती पड़े, भले ही माल ढुलाई महँगा हो जाए। इससे दो चीज़ें हुई हैं। पहला, जो फ्राइट का ट्रांसपोर्टेशन है वो रेलवे से रोड की तरफ शिफ्ट हो जा रहा है। मतलब लोग ट्रेन से माल ढोने के बजाय रोड से माल ढुलाना ज़्यादा प्रेफर कर रहे हैं। जो शेयर है फ्राइट में रेलवे का वो धीरे-धीरे कम होता जा रहा है। तो इससे क्या होता है, इससे रेलवे का जो, आ, रेलवे का जो प्रॉफिट है वो भी इम्पैक्ट हो रहा है, वो भी कम हो रहा है, ठीक है ना। तो करना क्या चाहिए, जो पॉलिसी ऐसी बनानी चाहिए कि ये जो क्रॉस सब्सिडाइजेशन है ये कम से कम करनी पड़े। मतलब कि रेलवे का जो प्रॉफिट है वो फ्राइट से भी आए, पैसेंजर से भी आए, कम से कम अपना कॉस्ट तो रिकवर कर ही ले पैसेंजर वाला केस में, ठीक है। ट्रैक रिन्यूअल के लिए, ब्रिज रिपेयर के लिए, सिग्नलिंग को अपग्रेड करने के लिए फंड की ज़रूरत है। ये फंड कहाँ से आएगा, मैंने बताया, ठीक है। और मतलब, अ, जो फंड है बजट से चाहे ऑपरेशन से कहीं से भी आए, लाने की ज़रूरत है ताकि जो सेफ्टी है उसको इन्हेंस किया जा सके। एम्प्लॉय को ट्रेन करने की ज़रूरत है ताकि जो ह्यूमन एरर है उसको मिनिमाइज कर सके, उसको एलिमिनेट कर सकें। उनको नई टेक्नोलॉजीज़ के बारे में ट्रेन करने की ज़रूरत है, ठीक है, ताकि उसको ढंग से यूज़ कर पाएँ। दूसरी बात, परफॉर्मेंस लिंक्ड इंसेंटिव होना चाहिए। आपने रूल रेगुलेशन कितना अच्छे से फॉलो किया, आपका परफॉर्मेंस कितना बढ़िया है, इस पर इंसेंटिव होना चाहिए। देखो, पैसे से बढ़िया इंसेंटिव कुछ नहीं है आज के ज़माने में, ठीक है। तो अगर इंसेंटिव मिलता है, परफॉर्मेंस बिल्कुल इंप्रूव होगा। दूसरी बात, जो कवच है, एंटी कोलिजन सिस्टम जो है, ये अभी कुछ ही ट्रैक पर लगाया गया है, सब पर नहीं लगाया गया है। तो कवच पूरी तरह से काम करे, ट्रेन का कोलिजन रोके, इसके लिए हमको पूरे रेलवे सिस्टम में इसको लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो दूसरा काम अपना ये हो गया कि कवच का जो कंप्रहेंसिव रोल आउट है वो किया जाए।
ठीक है, तो ये बातें हो गई इसकी कि क्या भी करने की ज़रूरत है। एक बात और, रेलवे अभी काफ़ी सारा एफर्ट लगा रहा है हॉस्पिटल को मेंटेन करने में। फॉर एग्जांपल रेलवे हॉस्पिटल्स हैं, रेलवे के स्कूल कॉलेजेस हैं जो रेलवे के एम्प्लॉय के लिए हैं। क्यों ना इन सब नॉन कोर एक्टिविटी को, नॉन कोर का मतलब ये है कि वैसी एक्टिविटी जो रेलवे से संबंधित नहीं है, रेल के ऑपरेशन से संबंधित नहीं है, क्यों ना उसको प्राइवेट पार्टी को ट्रांसफ़र कर दिया जाए पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पर या फिर किसी और तरीके से जैसा भी सुटेबल लगे रेलवे को, प्राइवेट पार्टी को चाहे पब्लिक एंटिटीज़ को ट्रांसफ़र कर दिया जाए, ताकि रेलवे अपना पूरा फोकस कर सके रेलवे ऑपरेशन पर। दूसरी बात, एक लॉ पास करके एक रेलवे सेफ्टी अथॉरिटी बनाई जानी चाहिए। ये एक वैधानिक बॉडी होगा, स्टैच्यूटरी बॉडी होगा, जिसके पास पावर होगा सेफ्टी स्टैंडर्ड को फ्रेम करने का, सेफ्टी ऑडिट कंडक्ट कराने का, इंस्पेक्शन कराने का, और अगर कोई कमी पाई गई तो सेवियर पेनल्टी लगाने का, अकाउंटेबिलिटी को इन्फोर्स करने का पावर होना चाहिए। तो केवल, वरना केवल गलती पकड़ने से नहीं होता, गलती के लिए कौन जिम्मेदार है, उसको उसको सजा नहीं मिली तो एक जो होता है ना, एक डिटरेंट की तरह काम नहीं करेगा अगर उसको सजा नहीं मिली तो। ठीक है, रेगुलर सेफ्टी ऑडिट इंस्पेक्शन होना चाहिए। इंस्पेक्शन केवल इंफ्रास्ट्रक्चर का ही नहीं, हमारे रेलवे स्टाफ का भी, कि क्या वो अभी सर्विस के लिए फिट हैं। एक बार अपॉइंटमेंट हो जाती है रेलवे में, नौकरी मिल जाती है तो काम चलते रहता है। रेगुलर इंटरवल पर देखने की ज़रूरत है कि क्या वो आदमी उतनी ही प्रोडक्टिविटी से, सफिशिएंट प्रोडक्टिविटी से काम करने लायक है। अगर नहीं तो उसको ट्रेन किया जाए, अगर तब भी नहीं तो वीआरएस दिया जाए। ठीक है ना, मतलब उनको वॉलेंट्री रिटायरमेंट दिया जाए ताकि जो नए जवान हैं, जो नौजवान लोग हैं, उनको रिक्रूट किया जाए, न्यू ब्लड रेलवे में शामिल हों और फिर प्रोडक्टिविटी है जो रेलवे की वो इम्प्रूव हो। ठीक है, अगला है जो कोऑर्डिनेशन है, कम्युनिकेशन है, इसको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। ये कोऑर्डिनेशन कम्युनिकेशन इम्प्रूव होगा रेलवे बोर्ड के बीच में, जोनल रेलवे के बीच में, डिवीजन के बीच में, मतलब जो भी एंटिटी रेलवे ऑपरेशन में इन्वॉल्व है, एंगेज्ड है उसमें। ठीक है, तो हमने पढ़ा कि रेलवे एक्सीडेंट के कारण क्या-क्या हैं, कॉजेज, क्या-क्या स्टेप्स लिए गए हैं, क्या-क्या स्टेप्स की ज़रूरत है। ठीक है, तो इन्हीं लाइन पर आपसे जो क्वेश्चन है वो पूछा जाएगा UPSC में। ठीक है, Mains के पेपर में। हाँ, सवाल Prelims में कहाँ पर आएगा? सवाल Prelims में पूछ सकता है कवच के बारे में कि कवच करता क्या है, ये संबंधित है किससे। दूसरा पूछ सकता है आपसे जो हमारा रेलवे सुरक्षा कोष था, संरक्षा कोष था, इसके बारे में कि ये किस पर्पस के लिए है।
ठीक है ना। तो Prelims का काम हो गया, Mains का भी जो सफिशिएंट कंटेंट है वो मिल गया। चलिए हम मिलते हैं अपने अब अगले वीडियो में। Thanks for watching, take care, जय हिंद।